नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study With Rahish में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं लेटेस्ट जॉब अपडेट के रिगार्डिंग। आज के लेटेस्ट जॉब अपडेट है बिहार वन दरोगा नई भर्ती 2024। जी हाँ दोस्तों, वन दरोगा के कुल 1200 से अधिक पदों पर वैकेंसी आने वाली है। ये दोस्तों ऐसी जॉब है जो कि बिना दौड़ के वर्दी वाला जॉब है। इसमें आपको वन दरोगा और वन रक्षक दोनों को वैकेंसी आने जा रहा है। योग्यता आपको बारहवीं पास है। दोस्तों इसके अलावा आप लोगों को आयु, चयन प्रक्रिया, पाठ्यक्रम, शारीरिक परीक्षा संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए।
दोस्तों आप लोग के बताना चाहूँगा कि जो पिछला फॉरेस्टर और वनरक्षी का जो वैकेंसी आया था वर्ष 2022 में जारी किया गया था और दोस्तों उसी वर्ष इसको कंप्लीट भी करा लिया गया है। दोस्तों अब 2024 में न्यू वैकेंसी आने जा रहा है, जहां पे बहुत ही अच्छे पदों पर वैकेंसी देखने को मिलेगा। लगभग 1200 से प्लस पदों पर वैकेंसी देखने को मिलेगा। इसकी अपडेट आप लोग को बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पे पहले जान लेते हैं कि वनरक्षी और फॉरेस्टर के लिए एग्जाम पैटर्न क्या होता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है। दोस्तों सबसे पहले जानते हैं वनरक्षी के लिए, यानी security गार्ड के लिए यहाँ पे देख सकते हैं, forest security guard के लिए यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो न्यूनतम योग्यता रखा गया है ट्वेल्थ होना चाहिए।
यानी
ट्वेल्थ आप किसी भी स्ट्रीम से पास हो, चाहे साइंस से पास हो, चाहे आर्ट्स से पास हो, कोई दिक्कत।
आप एलिजिबल हैं फॉर्म अप्लाई करने के लिए। वही दोस्तों एज की अगर बात करें, एज न्यूनतम अठारह साल रखा गया है और अधिकतम यहाँ पे तेईस साल रखा गया है। अगर आप पिछड़ा वर्ग से हैं तो पिछड़ा वर्ग के लिए अठारह साल मिनिमम रखा गया है और यहाँ पे अधिकतम पच्चीस साल तक भर सकते हैं। वही दोस्तों अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति की अगर बात करें तो मिनिमम अठारह साल है और अधिकतम अट्ठाईस साल तक यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
वही दोस्तों अगर बिहार गवर्नमेंट में किसी पद पर कार्यरत है और आपको तीन साल सर्विस पीरियड कंप्लीट कर ली है तो आपको पाँच साल की छूट मिल जाएगी।
तो बात कर लेते हैं फिजिकल एलिजिबिलिटी के बारे में। फॉरेस्टर और forest guard दोनों का फिजिकल एलिजिबिलिटी सेम ही होता है। कैटेगरी यहाँ पे देख लीजिए, मेल कैटेगरी में अगर आप जनरल
से आते हैं तो आपको हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए। वही आप एस सी एस टी से आते हैं तो एक सौ साठ सेंटीमीटर होना चाहिए। ई बी सी से आते हैं तो आपको एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए और फीमेल के यहाँ पे एक सौ साठ सेंटीमीटर होना चाहिए। तो आप लोग बता दो कि एस सी एस टी अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपका जो हाइट होगा यहाँ पे एक सौ पचपन सेंटीमीटर होगा। एक सौ पचपन सेंटीमीटर है तो आप एलिजिबल हैं फॉर्म अप्लाई करने के लिए। वही दोस्तों यहाँ पे वॉकिंग, यहाँ पे रनिंग आपको नहीं है, वॉकिंग है, आपको टहलना है, जो कि आपको संजय गांधी जैविक उद्यान में ये फिजिकल कंडक्ट कराया जाता है। पच्चीस किलोमीटर चार घंटे में यहाँ पे आपको कंप्लीट करने होते हैं। महिलाओं को यहाँ पे देख सकते हैं चौदह किलोमीटर चार घंटे में आपको कंप्लीट हो करने होते हैं। तो दोस्तों अगर आप थोड़ा सा भी एफर्ट लगाइएगा तो आराम से फिजिकल क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों इसीलिए थंबनेल में लिखे थे बिना दौड़ के वर्दी वाला जॉब, यानी दोस्तों यहाँ पे दौड़ नहीं होने वाला है। जैसे कि बिहार पुलिस में होता है आपको छः मिनट में कंप्लीट करना होता है, आप जितना अधिक नंबर लाइएगा तभी आपको सिलेक्शन होगा, ऐसा यहाँ पे नहीं है। सिर्फ आपको क्वालिफाइंग नेचर का है, चाहेंगे तो आप आराम से ये फिजिकल कंप्लीट कर सकते हैं।
दोस्तों अब बात करते हैं फॉरेस्ट गार्ड। जी हाँ दोस्तों, फॉरेस्ट गार्ड का यहाँ पे क्या होता है चयन की प्रक्रिया। यहाँ पे आपको प्रथम चरण में लिखित परीक्षा लिया जाएगा। यहाँ पे लिखित परीक्षा में आपको जो प्रश्न का स्टैंडर्ड जो होगा आपको टेन प्लस टू लेवल का होगा। आपको यहाँ पे दो घंटे का ये पेपर होगा जिसमें सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। एक प्रश्न के लिए यहाँ पे चार नंबर दिए जाएंगे, यानी सौ प्रश्न है, यहाँ पे सौ मल्टीप्लिकेशन फोर कर देंगे मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे कितना होगा चार सौ अंकों को। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग का जो एग्जाम होगा सौ प्रश्न होंगे, चार सौ अंकों का होंगे। वही यहाँ पे देख सकते हैं चार भागों में डिवाइड कर दिया गया है। पहले भाग में आपको तीस प्रश्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की सामयिक घटनाएं, भारत का इतिहास, भारत का राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल, भारतीय राजतंत्र और शासन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। दोस्तों दूसरा जो यहाँ पे भाग होगा पच्चीस प्रश्न दसवीं कक्षा स्तर की आधारभूत संख्यन आंकड़े का निर्वाचन और आंकड़ों की पर्याप्तता आदि से संबंधित प्रश्न आधारित होंगे। तो दोस्तों ये जान लीजिए कि इसमें जो प्रश्न पूछा जा रहा है आपको जो भाग में डिवाइड एकदम सेम टू सेम आपको प्रश्न दिखे जाएंगे, कहीं आलतू फालतू से इसमें प्रश्न देखने को नहीं मिलते हैं। वही भाग थ्री में देख सकते हैं पच्चीस प्रश्न आपको समान विज्ञान से, पर्यावरण से, पारिस्थितिकी से, जैव विविधता से, जलवायु परिवर्तन से, समान मुद्दे से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। और चौथा भाग में यहाँ पे देख सकते हैं हिंदी के प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि अपने विचारों सही रूप में प्रकट करना तथा गंभीर तर्कपूर्ण गद्य को पढ़ते हुए समझने के योग्य की परीक्षा करना है। और भाग चार में आपको बीस प्रश्न हिंदी भाषा के ज्ञान से संबंधित होंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पे कंप्रीहेंशन पूछा जाएगा हिंदी में, उसके जवाब देने होंगे। वही दोस्तों प्रश्न पत्रों का स्वरूप आमतौर पर निम्न प्रकार के होगा, दिए गए गद्यांशों को समझना और शब्द प्रयोग करके शब्द भंडार करना और हिंदी व्याकरण। दोस्तों ये आपके
पूछे जाएंगे। वनपाल यानी वनपाल दरोगा के रिगार्डिंग यहाँ पे दोस्तों आप लोग का जो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए, आपको इंटर पास होना चाहिए। और ध्यान रहे आपको ये जो इंटर हो साइंस स्ट्रीम में, यहाँ पे देख सकते हैं साइंस स्ट्रीम में विज्ञान अथवा समकक्ष उत्तीर्ण में होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप ट्वेल्थ साइंस से पास किए हैं तभी वनपाल का फॉर्म भर पाएंगे, आर्ट्स वाला कैंडिडेट का यहाँ पे अलाउ नहीं है। वही दोस्तों यहाँ पे एज की बात करें तो वनपाल के लिए आपका मिनिमम ये जो रखा गया है अठारह साल रखा गया है और अधिकतम पच्चीस साल रखा गया है। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए देख सकते हैं पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए आपका जो उम्र रखा गया है अठारह साल रखा गया है और सत्ताईस साल रखा गया है। ये अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए देखिए तो यहाँ पे अठारह साल रखा गया है और यहाँ पे तीस साल रखा गया है मैक्सिमम। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप बिहार के किसी क्षेत्र में कार्यरत हैं और आप मिनिमम तीन साल अपना सर्विस कंप्लीट कर लिए हैं तो आपको पाँच साल की और छूट दिया जाएगा। वही दोस्तों शारीरिक मापदंड के बारे में अभी बता दिए कि जो फॉरेस्ट गार्ड का होता है सेम टू सेम इसका भी होता है। यहाँ पे देख सकते हैं सेम दौड़ है, वही आपका हाइट है, जितना अभ्यर्थियों का है उतना महिलाओं का है। वही दोस्तों महिला के देख सकते हैं अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति के यहाँ पे एक सौ पचपन सेंटीमीटर और अन्य के एक सौ साठ सेंटीमीटर है। वही दोस्तों चयन की प्रक्रिया की अगर बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको सिलेबस में यहाँ पे चेंजिंग देखने को मिलेगा। आपको सौ प्रश्न पूछे जाएंगे, आपको दो घंटे समय दिए जाएंगे। आपका जो स्टैंडर्ड होगा टेन प्लस टू लेवल का होगा और आपका देख सकते हैं समान ज्ञान का जो स्टैंडर्ड होगा आपका मैट्रिकुलेशन लेवल का होगा। और दोस्तों भौतिक, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान, गणित के जब प्रश्न पूछे जाएंगे इंटरमीडिएट लेवल के पूछे जाएंगे।
वही दोस्तों आपको एक प्रश्न चार नंबर के होगा और टोटल यहाँ पे 400 अंकों का एग्जाम होंगे। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें आपको चार भाग होंगे। फर्स्ट भाग में आपको एक से पंद्रह तक समान ज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। दूसरे भाग में पंद्रह प्रश्न तार्किक कौशल एवं संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे यानी रीजनिंग पूछे जाएंगे। भाग तीन में यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न संख्या में आपको भौतिक, रसायन, जीव विज्ञान, गणित आधारित प्रश्न होंगे। जीव विज्ञान तथा गणित में से किसी एक का चयन करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान रहे ये जीव विज्ञान तथा यहाँ गणित है, दोनों में से किसी एक पर क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग को यहाँ पे दोनों ऑप्शन रहेगा, जीव विज्ञान का और कॉलम देख रहेगा पचास क्वेश्चन का और आपको मैथ का भी रहेगा। तो दोस्तों इसमें आप चूज कर सकते हैं कि हमें कौन करना है। और दोस्तों यहाँ विषय कोड ओ एम आर उत्तर पुस्तिका अंकित करते हुए उन्हें अधिक संबंधित प्रश्न हल करना होगा। वही आगे बात करें भाग चार में, भाग चार में यहाँ पे बीस प्रश्न होंगे, दस प्रश्न आपको हिंदी से पूछे जाएंगे तथा दस प्रश्न आपके अंग्रेजी से पूछे जाएंगे। ध्यान रहे दोस्तों हिंदी और इंग्लिश दोनों से प्रश्न पूछा जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे जो आपका स्टैंडर्ड रहेगा देख सकते हैं, दिए गए गद्यांश से पूछा जाएगा, शब्द प्रयोग अथवा शब्द भंडार से, और हिंदी व्याकरण अंग्रेजी व्याकरण से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों ये रहा आपका फॉरेस्टर यानी वनपाल दरोगा का सिलेबस रहा। तो दोस्तों आप लोग समझ लिए होंगे कि ये दोनों का एग्जाम पैटर्न कैसा है, एज क्राइटेरिया क्या है, हाइट कितना होता है, संपूर्ण जानकारी बता दिए। अब दोस्तों बात करते हैं कि अब वैकेंसी कब तक आ सकता है। दोस्तों इससे पहले बताना चाहूँगा कि जो फॉरेस्टर, दोस्तों इससे पहले आप लोग बताना चाहूँगा कि बिहार एसएससी यानी दोस्तों बीएसएससी, बीएसएससी के थ्रू यहाँ पे वन रक्षक के लगभग छः सौ तिरानवे पदों पर वैकेंसी निकाला गया था। दोस्तों इसमें से मात्र चालीस अभ्यर्थी ही सिलेक्ट हो पाए, समझ सकते हैं सारे सीट यहाँ पे खाली रह गए। तो दोस्तों ये जो सीटें हैं अभी भी खाली है। उसके अलावे यहाँ पे लगभग छः सौ पचास के आसपास में तो यहाँ से सीटें वैकेंट है। उसके बाद में यहाँ पे जो फॉरेस्ट गार्ड का है लगभग तीन से चार सौ के आसपास में और एक्स्ट्रा वैकेंसी आने जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए तो लगभग एक हज़ार के आसपास में, एक हज़ार के आसपास में यहाँ पे जो वैकेंसी आएगा आपको फॉरेस्ट गार्ड का आएगा। वही दोस्तों वही दो सौ प्लस, दो सौ प्लस सीटों पर यहाँ पे फॉरेस्टर यानी यहाँ पे फॉरेस्ट वन का भी वैकेंसी आने जा रहा है। और दोस्तों ये वैकेंसी बहुत ही जल्द आने वाला है, क्योंकि आप लोग को पता है कि बिहार में चुनाव है और चुनाव से पहले किसी भी राजनीतिक दल का सबसे बड़ा जो ट्रैप होता है, सबसे बड़ा जाल होता है वोट बैंक का, वो होता है वैकेंसी। और दोस्तों परीक्षा हो चाहे ना हो, वैकेंसी का नोटिफिकेशन हमें सबे जारी हो जाएगा। और दोस्तों आपका ये जो वैकेंसी है जनवरी में नहीं फरवरी में आपको हंड्रेड परसेंट, जी हाँ दोस्तों फरवरी चौबीस में आप लोग को हंड्रेड परसेंट कन्फर्म रहें कि फरवरी में ये वैकेंसी आप लोग को आने जा रहा है। इसकी तैयारी में अभी से आप जुड़ सकते हैं अगर आप फॉरेस्टर बनना चाहते हैं। और दोस्तों ये इसका जॉब प्रोफाइल बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मस्त जॉब है। आपको यहाँ पे सबसे बात की दोस्तों यहाँ पे आपका बहुत ही ज़्यादा प्रमोशन है। बिहार में अगर कांस्टेबल, बिहार पुलिस कांस्टेबल बनते हैं तो दोस्तों यहाँ पे उतना प्रमोशन नहीं है जितना अगर आप एक फॉरेस्ट गार्ड बन जाते हैं तो दोस्तों आपको बहुत ही कम समय में आप एएसआई और एसआई तक पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों, दोस्तों समझ सकते हैं ज़्यादा भाग दौड़ वाली जॉब नहीं है, बिल्कुल आराम से नौकरी कीजिए। तो यही अपडेट था, इसीलिए ये वीडियो लेकर के आए थे, क्योंकि बहुत से अभ्यर्थी मांग कर रहे थे कि सर ये वैकेंसी कब आएगा। आपको पूरा एग्जाम पैटर्न सारे प्रोसेस बता दिए, वैकेंसी कब आएगा, कितनी आएगा, सारे बता दिए। तो आशा करते हैं कि वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि ये लेटेस्ट अपडेट से संबंधित वीडियो सबसे पहले लेकर के आते हैं।